हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो CLASS में। फ्रेंड्स, इस वीडियो CLASS में हम डिस्कस करेंगे न्यू पैटर्न स्पॉटिंग एरर के कुछ क्वेश्चंस सभी बैंकिंग और सभी बैंक PO एग्जाम्स के लिए। और ये क्वेश्चन नए पैटर्न के क्वेश्चन है, Latest Pattern के क्वेश्चन है। Latest Pattern से मतलब है कि इन क्वेश्चंस को थोड़ा सा ट्विस्ट किया गया है और इन क्वेश्चंस में इन क्वेश्चंस के थ्रू स्टूडेंट का जो ओरिजिनल टैलेंट है, जो ओरिजिनल इंटेलिजेंस है, वो चेक किया जाता है। तो इन क्वेश्चंस को हम देखेंगे। और banking exams में आपको एक क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए चालीस सेकंड का टाइम मिलता है। मैं इन क्वेश्चंस को आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप इन क्वेश्चंस को चार सेकंड में, एक क्वेश्चन को चार सेकंड में आप सॉल्व कर सकते हैं। तो फोर सेकंड आंसर फॉर्मूला पर ये सारे क्वेश्चंस बेस्ड हैं, इसमें मैं आपको बताऊंगा। और किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम का, चाहे वो बैंक PO हो, bank clerk हो, एस एस सी हो, एन डी ए, सी डी एस, किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की आप बेस्ट ऑनलाइन टेस्ट सीरीज यदि ज्वाइन करना चाहते हैं तो ये adda टू फोर सेवन और ENGLISH ADVANTAGE की कंबाइंड टेस्ट सीरीज है। बहुत ही बेहतरीन ये टेस्ट सीरीज है, सारे Latest Pattern के क्वेश्चन है। इन टेस्ट सीरीज को आप डिस्काउंटेड प्राइस पर ले सकते हैं और इनको आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो इनके लिंक्स मैं नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगा, वहां से इन टेस्ट सीरीज को आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए, एक ये क्वेश्चन है और ये नए पैटर्न का क्वेश्चन है। आप यहां पर देख सकते हैं, ये एक पूरा सेंटेंस यहां पर दिया है और इस पूरे सेंटेंस में कुछ पार्ट बोल्ड हैं और कुछ पार्ट अनबोल्ड हैं। ठीक है, इस पूरे सेंटेंस में कुछ पर्टिकुलर पार्ट जो है वो बोल्ड में लिखे हैं और कुछ अनबोल्ड में लिखे हैं। तो जो पार्ट्स बोल्ड में लिखे हैं वो ऑलरेडी करेक्ट हैं। ठीक है, अब जो अनबोल्ड में जो सेंटेंसेस लिखे हुए हैं, जो पार्ट अनबोल्ड में लिखा हुआ है, उसके किसी भी पार्ट में एक एरर हो सकती है। तो इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में केवल एक एरर पूछी है, किसी भी एक पार्ट में एक एरर पूछी है, लेकिन थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड करते हुए इसमें दो एरर या तीन एरर भी एग्जामिनर आपसे पूछ सकता है, जिसमें वो ऑप्शन देता है आपको कि only A, only B C, only D C, इस तरीके से वो आपको ऑप्शन देकर थोड़ा सा और इसको ट्रिकी और कॉम्प्लिकेटेड बना सकता है। तो उस चीज के लिए आप तैयार रहिए। इसमें इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में आपको एक सेंटेंस में केवल एक ही एरर होगी और वो जो एरर होगी वो अनबोल्ड पार्ट में होगी। बोल्ड पार्ट जो है वो ऑलरेडी करेक्ट है। अब हम यहां से पढ़ते हैं। देखिए, आ, इस इस क्वेश्चन को करने का या इस तरह के क्वेश्चंस को करने का एक तरीका तो ये होता है कि इसमें केवल टारगेट को हिट किया जाए, केवल मेन चीज को देखा जाए कि कहां पर इसमें प्रॉब्लम है। और जो दूसरा तरीका है जो कि नॉर्मली स्टूडेंट अडॉप्ट करते हैं, वो पूरे सेंटेंस को पढ़ते हुए जाते हैं, उसका मतलब निकालते हैं, मीनिंग्स का मतलब निकालते हैं। वो लेंथी, ट्रिकी और रॉन्ग तरीका है, उस तरीके से आपको नहीं करना है। ठीक है, तो यहां पर हम देखते हैं the soft foundational soil beneath the leaning tower of Pisa in Italy has helped it stand through numerous strong earthquakes since बारह सौ अस्सी, say scientists who unveiled the mystery behind how the structure remained undamaged despite uh, leaning at a precarious five degree angle.
तो इस क्वेश्चन को देखने से आइडिया लग रहा है कि इसमें जो इटली की जो पी, जो पीसा टॉवर है उसके बारे में इसमें बात हो रही है, और वो झुकती हुई टॉवर है उसके बारे में इस सेंटेंस में बात हो रही है कि वो किस तरीके से टिकी हुई है। ठीक है, तो यहां पर आप देखें कि स्ट्रक्चर रिमेन्ड अनडैमेज, इसका जो स्ट्रक्चर है वो कैसा है, वो किस स्टेट में है, वो अनडैमेज स्टेट में है। ठीक है, देखिए स्ट्रक्चर के लिए यहां पर एक एडजेक्टिव आ रहा है, इस स्ट्रक्चर के लिए एक एडजेक्टिव आ रहा है अनडैमेज। और अनडैमेज क्या है? अनडैमेज तो एक वर्ब है, लेकिन इसको आपको एडजेक्टिव फॉर्म में चेंज करना होगा। क्यों इसको एडजेक्टिव फॉर्म में चेंज करना होगा? क्योंकि ये नाउन के लिए इस्तेमाल हो रहा है। नाउन क्या है यहां पर? स्ट्रक्चर। नाउन है यहां पर स्ट्रक्चर, और नाउन को मॉडिफाई करता है एडजेक्टिव। तो रिमेन अनडैमेज के स्थान पर हम बोलेंगे रिमेन अनडैमेज्ड, ईडी फॉर्म इसका आपको बोलना पड़ेगा, क्योंकि अनडैमेज तो एक वर्ब है अपने आप में। तो यहां पर ये वाला पार्ट चूंकि गलत है इसलिए इसी पार्ट में इसमें गलती है। तो इसमें आपका आंसर क्या होगा? इसमें आपका आंसर होगा थर्ड। ठीक है, तो ये एक बेसिक क्वेश्चन है, नए पैटर्न का एक बेसिक क्वेश्चन है, लेकिन इस समय जो ट्रेंड आ रहा है इस समय इंग्लिश के क्वेश्चंस का, उसमें काफी वैरायटी है। और पर्टिकुलरली मेंस जो एग्जाम होता है PO का, bank PO का, उसमें ऑप्शंस दिए जाते हैं जैसे ओनली ए और बी, ओनली बी और C, none of the above, all of the above, इस तरह के सेंटेंस दिए जाते हैं। तो वो सेंटेंसेस जो ट्रिकी और टफ सेंटेंसेस होते हैं वो भी मैं आपको करवाऊंगा, लेकिन सबसे पहले आप बेसिक क्वेश्चंस को समझने की कोशिश करिए और देखिए कि किस तरीके से इन क्वेश्चंस को आप कर सकते हैं। ठीक है, तो ये आपको समझ में आया होगा क्योंकि स्ट्रक्चर एक नाउन है और नाउन को मॉडिफाई करेगा एडजेक्टिव, एडजेक्टिव फॉर्म जो बनती है वो बनती है ईडी फॉर्म से। तो यहां पर एग्जामिनर एग्जामिनर का इंटेंशन क्या है उसको समझने की कोशिश आपको करनी है। एग्जामिनर चाहता है कि आपको इंग्लिश को समझने का एक एक बेसिक सेंस हो। ठीक है, इंग्लिश को आप समझ पाए, कहीं कहीं पर कोई आर्टिकल लिखा है, कहीं पर कोई मेल आया है आपको, तो उसका उसकी समझ आपको हो, उसको आप समझ पाए। ठीक है, एग्जामिनर आपसे ये नहीं चाहता कि इस पूरे सेंटेंस का आप मीनिंग निकालें, सारे वर्ड्स के मीनिंग आपको पता हो, किस कॉन्टेक्स्ट में ये सेंटेंस लिखा है, किसने ये सेंटेंस लिखा है, कहां पर ये सेंटेंस बोला गया है। एग्जामिनर आपसे ये नहीं चाहता है। एग्जामिनर चाहता है कि आपको एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग हो इंग्लिश लैंग्वेज की, एक बेसिक समझ हो इंग्लिश लैंग्वेज की। ठीक है, तो I hope कि मैं जो कहना चाह रहा हूं आपसे वो चीज आपको क्लियर हो रही है। और इस तरीके से यदि आप करते हैं तो एक सेंटेंसेस को आप चार सेकंड में आप आसानी से कर सकते हैं। बाकी अब इसके बाद हम इन पूरे सेंटेंसेस के, इसमें सेंटेंस में जो मीनिंग आए हैं उनको हम डिस्कस कर लेते हैं। ठीक है, बीनीथ का मतलब होता है, देखिए बीनीथ और अंडरनीथ इन दोनों का ही मतलब होता है, इन दोनों का ही मतलब सेम होता है। बीनीथ थोड़ा सा फॉर्मल वर्ड है, बीनीथ जो है वो एक फॉर्मल वर्ड है, नॉर्मली राइटिंग में लिटरेचर में यूज होता है। अंडरनीथ को आप यूज कर सकते हैं कॉमन इंग्लिश में। अंडरनीथ का मतलब होता है जब कोई चीज किसी चीज के नीचे दबी हुई होती है, कोई एक पर्टिकुलर चीज किसी दूसरी चीज से ढकी हुई रहती है, हिडन रहती है या ढकी हुई रहती है, तो उसको हम बोलते हैं बीनीथ या अंडरनीथ। तो बीनीथ और अंडरनीथ दोनों का ही मीनिंग सेम है, लेकिन बीनीथ थोड़ा सा थोड़ा सा फॉर्मल वर्ड है, ठीक है। अब इसमें कुछ वर्ड और आए हैं, प्रीकेरियस। प्रीकेरियस का मतलब प्रीकेरियस का मतलब होता है क्रिटिकल या अनस्टेबल या अनसर्टेन। कोई भी ऐसी चीज जो जो स्टेबल नहीं है या स्टेडी नहीं है उसको हम बोलते हैं प्रीकेरियस, ठीक है। तो प्रीकेरियस का जो एंटोनिम होगा वो क्या होगा, वो स्टेडी या स्टेबल होगा, स्टेडी या स्टेबल, स्थिर। लेकिन प्रीकेरियस का मतलब है अनसर्टेन या अनस्टेबल, ठीक है। डिस्पाइट का अर्थ होता है इसके बावजूद, डिस्पाइट का अर्थ है इसके बावजूद। अनवेल्ड का मतलब है किसी चीज को खोलना, जैसे यहां पर हम बोल रहे हैं अनवेल्ड the mystery, मतलब रहस्य को खोलना। तो यहां पर हम ये बता रहे हैं कि इटली की जो लीनिंग टावर ऑफ पीसा है वो पांच डिग्री एंगल पर झुकी हुई है, उसके बावजूद भी ये गिरती नहीं है, तो उसी की इसमें बात हो रही है, ठीक है। तो I hope ये एक्सप्लेनेशन आपको समझ में आ रहा होगा और यहां पर आपका जो आंसर होगा वो थर्ड होगा। सारे मीनिंग हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। इसमें मैं थोड़ा सा आपको ये भी बताऊंगा कि कौन सा वर्ड नाउन है, कौन सा वर्ड एडजेक्टिव है, कौन सा वर्ड एडवर्ब है। जैसे अनडैमेज्ड जो होगा वो एक एडजेक्टिव होगा, क्योंकि वो स्ट्रक्चर को मॉडिफाई कर रहा है। स्ट्रक्चर एक नाउन है और नाउन की विशेषता बता रहा है एडजेक्टिव अनडैमेज्ड, ठीक है। जैसे जैसे टायर है, T I R E, tire माने थका होना। यदि आप बोलते हैं टायर्ड तो वो हो जाएगा एडजेक्टिव। जैसे मैं बोल सकता हूं I am tired, I am tired, मैं थका हुआ हूं। मेरी विशेषता क्या है कि मैं थका हुआ हूं, थका हुआ हूं। तो इस तरीके से आपको आपको इंग्लिश की समझ होनी चाहिए इस तरह के सेंटेंसेस को करने के लिए, और आपको ये भी पता होना चाहिए कि कौन सा वर्ड किस पार्ट ऑफ स्पीच के फॉर्म में यहां पर यूज हो रहा है, whether it is noun, adjective, adverb. ये चीज आपको एकदम क्लियर होनी चाहिए, तभी आप पूरी एक्यूरेसी के साथ इन सेंटेंसेस को आप कर पाएंगे। तो यहां पर आपका आंसर होगा थर्ड। अब हम देखते हैं second sentence. The symbolic gestures mudras through iconography of Buddha image to evoke particular ideas during Buddhist meditation or rituals in Indian sculpture. Images are the symbolic representation of divinity whose origin and end has expressed through the religious and spiritual belief. देखिए यहां पर ये सेंटेंस थोड़ा सा ट्रिकी है, कठिन सेंटेंस है। यहां से देखते हैं इसको। Images are the symbolic representation of divinity. जो सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन है डिविनिटी का वो इमेजेस के फॉर्म में बताया गया है। Images are the symbolic representation of divinity, ठीक है। डिविनिटी मतलब देवीयपन या देवत्व, ठीक है। तो देवत्व का जो रिप्रेजेंटेशन है उसको सिंबॉलिक जेस्चर के थ्रू मुद्राओं में दिखाया गया है।
Divinity, representation of divinities whose origin and end, जिसका एंड और जिसकी शुरुआत और जिसका अंत, has expressed through the religious और स्पिरिचुअल बिलीफ। मतलब इमेजेस का जो रिप्रेजेंटेशन है उसको रिलीजियस और स्पिरिचुअल बिलीफ के थ्रू दिखाया जाता है या दिखाया गया है। तो यहां पर हैज ना होते हुए या तो आप लिख सकते हैं हैज बीन एक्सप्रेस्ड या लिख सकते हैं is expressed. ठीक है, यहां पर आपको एक्टिव पैसिव वॉइस का कॉन्सेप्ट इसमें इस पूरे सेंटेंस में इन्वॉल्व है। तो यहां पर इसका आंसर होगा आपका एंड हैज एक्सप्रेस्ड की जगह आप बोलेंगे is expressed. ठीक है, अब हम इसके मीनिंग देखते हैं। सिंबॉलिक मतलब सांकेतिक, ठीक है। जेस्चर्स मतलब जो मुद्राएं होती हैं उनको हम बोलते हैं जेस्चर्स। जैसे हम किसी को बुला रहे हैं तो उसका एक अलग मुद्रा होगी, हम किसी को इशारा कर रहे हैं तो उसकी एक अलग मुद्रा होगी। तो मुद्राओं को हम बोलते हैं इंग्लिश में जेस्चर्स। आइकोनोग्राफी में हम इमेज का जो कंटेंट है उसको हम डिस्कस करते हैं। कोई कोई पर्टिकुलर इमेज है, उस, उसका क्या कंटेंट है, उसका क्या हिस्ट्री है, उसका क्या डिस्क्रिप्शन है, उसको हम उसमें डिस्क्राइब करते हैं आइकोनोग्राफी में। ठीक है, इवोक का मतलब होता है किसी चीज को रिकॉल करना, किसी चीज का दिमाग में वापस आना, किसी चीज का याद आना, उसको हम बोलते हैं इवोक। तो इस तरीके से ये सारे वर्ड मीनिंग भी मैं आपको बता रहा हूं। थ्रू मतलब उसके द्वारा, थ्रू मतलब किसी चीज के द्वारा। तो इसीलिए इसमें यह बोला जा रहा है कि इमेजेस रिप्रेजेंटेशन को रिलीजियस और स्पिरिचुअल बिलीफ के द्वारा एक्सप्रेस किया जाता है। ठीक है, तो इसलिए इसमें पैसिव वॉइस कंस्ट्रक्शन आपको यूज करना पड़ेगा। Whose origin and end is expressed, जिसका ओरिजिन और जिसका ओरिजिन और एंड को एक्सप्रेस किया जाता है। Whose origin and end is expressed, ठीक है, या have been expressed भी बोल सकते हैं आप। आ, तो इस तरीके से इसमें आपका फोर जो है वो आपका इसमें आंसर होगा। ठीक है, इस तरीके से इन सेंटेंस को करना है। आगे बढ़ने से पहले मैं इस target batch, sure success target batch के बारे में बताना चाहूंगा। इसको मैं रन कर रहा हूं ibps clerk के लिए। ibps clerk का जो एग्जाम है एक्सक्लूसिवली इसमें उसका पढ़ाया जाएगा। हालांकि इसके थ्रू आपकी PO की भी तैयारी होगी, लेकिन ये एक्सक्लूसिवली आपका ibps clerk के लिए है। इसमें अस्सी परसेंट कंटेंट आपको ibps clerk का होगा, बीस परसेंट कंटेंट जो होगा वो PO लेवल का होगा। तो इसको जो ibps clerk को टारगेट कर रहे हैं उनके लिए ये एक मील का पत्थर साबित हो सकता है। इसमें मैं पूरा इंग्लिश, पूरा पूरा मेंस का इंग्लिश, पूरा जी के, ये सारी चीज़ें इसमें आप पढ़ाऊंगा। और इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से इस इस ई कोर्स को आप तुरंत ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं। The focus of public and judicial concern over the situation prevailing in India's prison has in recent time been related to overcrowding and long spells of incarceration faced by indigent inmates too poor to obtain bail.
इस सेंटेंस में हम क्या बात कर रहे हैं? इस सेंटेंस में हम जुडिशियल कंसर्न की बात कर रहे हैं कि जेलों में बहुत ज़्यादा भीड़ बढ़ती जा रही है और काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो निर्दोष हैं लेकिन उसके बावजूद भी जेल जेल में पड़े हुए हैं और वो इतने गरीब हैं कि वो बेल के लिए अप्लाई नहीं कर सकते क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा गरीब हैं। ठीक है। The focus of public and judicial concern, the focus of public and judicial concern मतलब जो जुडिशियल कंसर्न है, जो कोर्ट की जो चिंता है, ठीक है, और पब्लिक अथॉरिटीज की जो चिंता है किसके ऊपर, ओवर the situation. Situation क्या है कि प्रीवेलिंग सिचुएशन जो है वो प्रीवेल कर रही है इस समय इंडिया में, चल रही है, प्रचलित है। प्रीवेलिंग इन इंडियाज प्रिजन, किस सिचुएशन की बात कर रहे हैं हम? जो इंडिया के प्रिजन्स में, इंडिया के जेलों में इस समय प्रीवेलेंट है, चल, चल रही है। Has in recent time been related to, ये किससे रिलेटेड रही है? Overcrowding. Related to what? Related to overcrowding. तो related to what? Related to overcrowding. जब जब आप किसी वर्ब के साथ व्हाट का आंसर निकालते हैं तो उस व्हाट का आंसर नाउन के फॉर्म में आता है। ठीक है। It is related to what? It is related to overcrowding. तो ओवरक्राउडिंग क्या है? एक जेरेंड फॉर्म है, एक वर्बल नाउन है, तो इसलिए यहां पर ये सही है क्योंकि रिलेटेड टू what का आंसर नाउन के फॉर्म में आना चाहिए और ये जो वर्ड है ये नाउन के फॉर्म में ही है। ठीक है। अब यहां पर देखिए, यहां पर भी हम नाउन यूज कर रहे हैं। लॉन्ग स्पेल्स, लॉन्ग स्पेल्स अपने आप में क्या है? एक नाउन है। ओवरक्राउडिंग अपने आप में क्या है? एक नाउन है। और एंड से दो नाउन्स को हमने जोड़ा हुआ है तो इसका मतलब ये सही है। इनकार्सिरेशन मतलब जेल में जाना, incarceration faced by indigent, indigent मतलब जो गरीब हैं। ठीक है। इस इससे मिलता जुलता एक वर्ड और मैं आपको बता रहा हूं, इंडिग्नेंट। इंडिग्नेंट जो होता है उसका मतलब होता है जो व्यक्ति थोड़ा नाराज है या दुखी है वो होता है इंडिग्नेंट। लेकिन ये जो वर्ड है ये है इंडिजेंट। इंडिजेंट का मतलब होता है गरीब या नीडी। ठीक है। तो इस पूरे सेंटेंस को यदि आप ध्यान से पढ़ें तो इसमें कहीं पर कोई गलती नहीं है और इसका आंसर होगा नो एरर। ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, इस सेंटेंस को पढ़ते हैं। In a welcome move this week India has ratified. Ratified मतलब किसी चीज को वैलिडेट करना, किसी चीज को किसी चीज को कानूनी मान्यता देना, उसको हम बोलते हैं रेटिफाइड। तो हैज के साथ रेटिफाइड लगा है जो कि सही है। In a welcome move this week this week India has ratified two key global convention. Convention क्या होता है? एक मान्यता होती है। ये ये काउंटेबल नाउन है और यहाँ पर टू लगा है तो ये होना चाहिए आपका टू कन्वेंशंस। देखिए यहाँ पर इसका सीधा आंसर आ गया। अब चूंकि यहीं पर इसका आंसर आ गया तो आगे बढ़ने की जरूरत नहीं है और यहीं पर आप इसका आंसर आ, लगा सकते हैं।
तो यहां पर इसका आंसर होगा फर्स्ट वाला पार्ट जो है, India has ratified two key global conventions होना चाहिए ये, meant to keep children away from work. यहां पर एक्चुअली बच्चों के बारे में जो कानून है Prohibition and Regulation Amendment Act दो हज़ार सोलह के चौदह साल से छोटे बच्चों को आप लेबर पर नहीं रख सकते, उसके बारे में है ये पूरा सेंटेंस। ठीक है, तो इसके मीनिंग हम देख लेते हैं। परसिस्ट का मतलब होता है कंटिन्यू करना, एवोल्यूशन का मतलब होता है हटाना किसी चीज़ को, कमिटमेंट का मतलब होता है किसी चीज़ को कमिट करना, उसकी करने की ठान लेना, प्रोहिबिशन मतलब रोकना, एराउज्ड का क्या मतलब है, एराउज्ड का मतलब किसी चीज़ को स्टिमुलेट करना, उसको एराउज करना, स्केप्टिसिज्म का मतलब है डाउटफुलनेस, और रेटिफाइड का मतलब है किसी चीज़ को वैलिडेट करना। ठीक है, तो इसमें आपका आंसर होगा आपका फर्स्ट, इसमें आपका आंसर होगा कन्वेंशन के स्थान पर हम कन्वेंशंस लगाएंगे, क्योंकि कन्वेंशन एक नाउन है और उससे पहले टू वर्ड का यूज हुआ है, तो टू के साथ जो नाउन आएगी वो प्लूरल नाउन आएगी। ठीक है, तो आप देखिए इस तरीके से सेंटेंस को करिए, और यदि आप पूरा सेंटेंस पढ़ते हैं तो इसमें काफ़ी टाइम लगेगा, पूरे मीनिंग को आप समझने की कोशिश करते हैं तो काफ़ी टाइम लगेगा, और इस तरीके से जैसे मैं बता रहा हूँ उस तरीके से करते हैं तो चार सेकेंड में आप कर सकते हैं, और इसकी मदद से बहुत आसानी से आप सेक्शनल और ओवरऑल कट ऑफ निकाल सकते हैं और अच्छा स्कोर, बहुत अच्छा स्कोर आप अचीव कर सकते हैं बैंकिंग और सभी clerk एग्जाम्स में। चलिए इसको देखते हैं हम। To say it is a domino effect of the loan write off for small and marginal farmers by the Uttar Pradesh government might be simplistic, but farmers in different part of the country have begun agitating for waiver. देखिए, आपने सुना होगा कि काफ़ी सारे फैकल्टी मेंबर्स, जैसे मैं भी हूँ, और काफ़ी स्टूडेंट को काफ़ी हम लोग काफ़ी स्टूडेंट को सजेस्ट करते हैं कि आप रीडिंग करिए, ज़्यादा से ज़्यादा आप रीडिंग करिए, चाहे आप बैंकिंग का एग्जाम दे रहे हैं, चाहे आप एस एस सी का एग्जाम दे रहे हैं, कोई सा भी एग्जाम दे रहे हैं, इंग्लिश रीडिंग करना जरूरी है। इंग्लिश रीडिंग करने से आपको मल्टीपल इफेक्ट्स में फ़ायदा होता है, आपको मल्टीपल फ़ायदा होता है। ठीक है, आपको वर्ड मीनिंग पता पड़ते हैं और एक सेंटेंस का एक सेंस पता पड़ता है कि सेंटेंस को किस किस कॉन्टेक्स्ट में बोला जा रहा है, किस कॉन्टेक्स्ट में इसको लिखा गया है। अब जैसे यहां पर आप इस सेंटेंस को पढ़ें तो यहां पर इस सेंटेंस में जो जो फार्मर्स का जो लोन समाप्त किया जा रहा है, खत्म किया जा रहा है, वेव ऑफ किया जा रहा है, उसके बारे में इसमें बात हो रही है। राइट ऑफ का मतलब है किसी चीज को रिमूव करना, हटाना, राइट ऑफ, किसी चीज को खत्म कर देना, उसको हम बोलते हैं राइट ऑफ। ठीक है, सिंपलिस्टिक का मतलब है कोई चीज बहुत बहुत कॉम्प्लिकेटेड है लेकिन हम उसको बहुत सिंपल समझ रहे हैं, वो होता है सिंपलिस्टिक। डोमिनो इफेक्ट क्या होता है? डोमिनो इफेक्ट का मतलब होता है कि एक सिंपल सी घटना शुरू होती है और उससे उससे मिलती जुलती घटनाएं फिर आगे शुरू हो जाती हैं।
जैसे आपने अक्सर देखा होगा जब आप स्कूल में पढ़ते होंगे या कॉलेज में पढ़ते होंगे तो काफ़ी सारी साइकिल्स रखी रहती हैं और एक साइकिल एक के ऊपर गिरती है तो सारी साइकिल गिरती चली जाती हैं, ठीक है। या एक चिंगारी जो होती है, एक छोटी सी चिंगारी होती है, उसमें हम कहीं पे आग लगा देते हैं तो सारी जो जो लड़ी होती है, सारी जो फुलझड़ी होती है वो जलती जाती है। तो डोमिनो इफेक्ट का मतलब है कि एक इंसिडेंट इनिशिएट होता है और उससे मिलते जुलते दूसरे इंसिडेंट अपने आप वहां पर एक एक साइकिल में, एक सीरीज में होते जाते हैं। That is called domino effect. इसको हम मैकेनिकल इफेक्ट भी बोलते हैं। Domino effect is also called mechanical effect. तो यहां पर हम ये बात कर रहे हैं कि to say it is a domino effect of the loan write off for small and marginal farmers by the Uttar Pradesh government. Uttar Pradesh government ने छोटे फार्मर्स का जो लोन है उसको माफ कर दिया है, तो उसकी वजह से जो दूसरे जो स्टेट्स हैं और दूसरे स्टेट्स के जो किसान हैं, जो फार्मर्स हैं, वो भी बोल रहे हैं कि हमारा भी लोन माफ करिए, हमारा भी लोन वेव करिए, और उसके लिए वो एजिटेट कर रहे हैं, उसके लिए वो आंदोलन कर रहे हैं। तो इस सेंटेंस में गलती कहां पर है? इस सेंटेंस में गलती एक्चुअली इस वर्ड में है, माइट और मे। मे आता है पॉसिबिलिटी के लिए। मे हम तब लगाते हैं जब हमें लगता है कि कोई चीज़ फैक्चुअल है, कोई चीज़ पॉसिबल है, ऐसा हो सकता है। लेकिन हम माइट हम लगाते हैं पूरी तरीके से काल्पनिक सिचुएशंस को इंडिकेट करने के लिए, पूरे तरीके से हाइपोथेटिकल सिचुएशंस को बताने के लिए। तो यहाँ पर हाइपोथेटिकल सिचुएशन नहीं है, यहाँ पर एक ऐसी सिचुएशन है जिसमें पॉसिबिलिटी की संभावना है, ठीक है। हाइपोथेटिकल या काल्पनिक ये सिचुएशन नहीं है, यहाँ पर एक तरह से रियल सिचुएशन की हम बात कर रहे हैं कि गवर्नमेंट ने जो लोन को राइट ऑफ किया है वो it may be simplistic, it may be simplistic, ऐसा लगता है कि ये चीज बहुत सिंपल है, हालांकि कॉम्प्लिकेटेड हो सकती है। तो इसलिए माइट ना यूज करते हुए we have to use may, क्योंकि मे को हम यूज करते हैं पॉसिबिलिटी को दिखाने के लिए, या कोई ऐसी चीज जो फैक्चुअल है या कोई ऐसी चीज जो पॉसिबल है उसको दिखाने के लिए हम मे का यूज करते हैं। माइट का यूज करते हैं हम ओनली हाइपोथेटिकल सिचुएशंस को दिखाने के लिए। तो यहां पर आपका आंसर क्या होगा? यहां पर आपका आंसर होगा second, in place of might be you have to write may. ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। Rulers everywhere tending to treat, देखिए टेंड जो वर्ड है, टेंड को हम नॉर्मली I N G form में यूज नहीं करते, टेंड टू ट्रीट बोलेंगे यहां पर हम, tend to treat. Rulers everywhere tend to treat trenchant criticism, trenchant criticism मतलब काफी सीवियर क्रिटिसिज्म, काफी कठोर आलोचना। Trenchant criticism as attempt to excite disaffection and disloyalty. This is perhaps the only reason that section one twenty-four A of the Indian Penal Code enacted under colonial rule remains on the statute book. Statute मतलब law book, statutory का मतलब होता है लॉ, लॉ से रिलेटेड जो चीज होती है उसको हम बोलते हैं स्टैट्यूट। तो इस तरीके से ट्रेंचेंट का मतलब होता है सीवियर, तो यहां पर तो सिंपल सी ऊपर ही सेंटेंस में गलती है। इसको हम रूलर्स एवरीवेयर टेंडिंग टू ना बोलते हुए टू बोलेंगे और फर्स्ट पार्ट में इसमें आपके गलती होगी। इसको देखते हैं, the law commission consultation paper on reform of family laws is a progressive document that avoids, document चूंकि सिंगुलर है तो इसलिए अवॉइड्स कहना सही है। The advocacy of a uniform civil code merely, merely मतलब केवल, merely for the sake of uniformity, uniformity मतलब एक रूपता। The Law Commission consultation paper on reform of family laws is a progressive document that avoids the advocacy of a uniform civil code merely for the sake of uniformity. Uniform civil code की इसमें बात हो रही है कि सिविल लॉज या सिविल कोड जो है वो इंडियंस के लिए मुस्लिम्स के लिए सेम होने चाहिए, तो उसके बारे में इसमें बात हो रही है और इस पूरे सेंटेंस में कोई गलती नहीं है। इसमें आंसर होगा आपका नो एरर। आगे देखते हैं हम, several bankers and even the government have expressed reservations about the R B I directive with regard to to a power sector. देखिए यहां पर ध्यान से देखिए, पावर सेक्टर एक पर्टिकुलर सेक्टर है, पावर सेक्टर एक पर्टिकुलर सेक्टर है, इसलिए हम ए पावर सेक्टर नहीं बोल सकते, यहां पर हम बोलेंगे the power sector. बस आंसर इसका आ गया सामने आपके और इसका आंसर होगा सेकंड। पूरे सेंटेंस को पढ़ने की जरूरत नहीं है, लेकिन मैं आपको इनकरेज करूंगा कि जब आप न्यूज़पेपर पढ़ें तो पूरा सेंटेंस पढ़ें और उसका मीनिंग निकालें, सारे वर्ड्स के मीनिंग निकालें कि किस सेंस में उस पर्टिकुलर वर्ड को यूज किया जा रहा है और उस उस पर्टिकुलर पार्ट का अर्थ क्या निकल रहा है। ये आप जरूर करें जब आप रीडिंग करें द हिंदू की, the Indian express की या कोई भी मैगजीन की जब आप रीडिंग करें तो जरूर जरूर आप पूरे सेंटेंस को पढ़ें, मतलब निकालें, उसका मीनिंग्स को जानने की कोशिश करें, तो उससे आपको डेफिनेटली बहुत ज़्यादा आपको फायदा होगा। यहाँ पर हम जो क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं वो फोर सेकेंड फॉर्मूला के बेस पर हम सॉल्व कर रहे हैं कि चार सेकंड में एक क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर, बिल्कुल एक्यूरेट आंसर किस तरीके से निकाला जाए। इस सेंटेंस को हम पढ़ते हैं, the U S plans to reintroduce sanctions against Iran which pumps, U S से पहले द लगा है जो कि सही है, यू एस सिंगुलर है तो प्लान्स सही है, टू रीइंट्रोड्यूस सही है, सैंक्शंस अगेंस्ट ईरान सही है, which pumps Iran singular है तो इसलिए which pumps कहना सही है। About four percent of the world's oil after abandoning, after abandoning सही है क्योंकि आफ्टर जो है एक प्रपोजिशन है, प्रपोजिशन के बाद हम I N G form लगाते हैं तो ये सही है। आ डील, डील से पहले ए लगा है, ये सही है। Reached in late two thousand fifteen that limited Tehran's nuclear ambitions in exchange for the removal of U S and European sanctions.
ठीक है, तो ये सेंटेंस आपका सही है, इसमें कोई गलती नहीं है। एक बार और देख लेते हैं इसको। The U S plans to reinforce sanctions against Iran which pumps, pump सही है, about four percent of the world's oil after abandoning a deal reached in late two thousand fifteen that limited Tehran's nuclear, हाँ ये सही है, for the removal of U S and European sanction. Sanction का मतलब किसी चीज को अप्रूवल दे देना, ठीक है, और री इंट्रोड्यूस मतलब दोबारा इंट्रोड्यूस करना उसको। बाकी और कोई बड़ा इसमें मीनिंग नहीं है। एम्बिशन का मतलब होता है महत्वाकांक्षा, रीच का मतलब पहुंचना, अबेंडन का मतलब छोड़ना या त्याग देना। तो इस पर्टिकुलर सेंटेंस में कोई गलती नहीं है और यहां पर आपका आंसर होगा नो एरर। एक सेंटेंस और देखते हैं, India's best ever Asian Games medal haul at, medal haul सही वर्ड है, medal haul at Jakarta has brought, आप सभी को पता होगा कि एशियन गेम्स हुए थे अभी जकार्ता में, तो उसके बारे में इसमें बताया जा रहा है। Much cheer has brought much cheer, the Indian contingent ranked in sixty nine medals including fifteen gold. It may have, have के बाद गलती है इसमें, हैव के बाद कौन सी फॉर्म आती है? हैव के बाद थर्ड फॉर्म आती है, लेकिन ये क्या लिखा है? लैग लिखा है, ये होना चाहिए लैग्ड, ये गलती है इसमें, ठीक है। तो सेकंड पार्ट में इसमें गलती है, बाकी पूरा सेंटेंस आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है। तो इस तरीके से इस सेंटेंस में, इस पर्टिकुलर वीडियो CLASS में मैंने दस सेंटेंस आपको बताए हैं। नए पैटर्न के ये क्वेश्चंस हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, और इस तरह के क्वेश्चंस आपके bank PO के Pre में, मेंस में और clerk EXAM में भी इस तरह के क्वेश्चंस निश्चित रूप से आपसे पूछे जा सकते हैं। इस तरह के क्वेश्चंस की ज़्यादा से ज़्यादा आप प्रैक्टिस करिए और रीडिंग कंटिन्यू रखिए अपनी रीडिंग, हिंदू की, इंडियन एक्सप्रेस की, मैगजीन की रीडिंग करिए और उसको समझते हुए पढ़िए। जितने भी वर्ड्स उसमें से निकल के आ रहे हैं उनको एक रजिस्टर में लिखिए और उनको रेगुलर बेसिस पर रिवाइज करिए, इससे आपका बहुत ज़्यादा फायदा होगा। ibps clerk के लिए आ, मेरा जो टारगेट बैच है वो अभी चल रहा है, यदि उसको आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो नीचे दिए गए लिंक में लिंक से उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं और उसके थ्रू अपनी सफलता आप सुनिश्चित कर सकते हैं ibps clerk exam में। तो इसी के साथ इस वीडियो CLASS को मैं समाप्त करता हूं और अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो CLASS में। Thank you.